Hello friends, welcome to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट काउंट हम कर सकता है, कौन सा स्टॉक्स हम ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। मार्केट कंटिन्यूसली बुलिश ट्रेंड में है, ये डिस्कस कर रहे थे, लेकिन मार्केट में मोमेंटम हो नहीं रहा था। हम लोग सौ रुपये देके ये प्लान कर रहे थे कि हाँ मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो हम लोग प्लान करेंगे। Forty two thousand two hundred, two fifty ये सारे हम लोग के बाइंग एरिया थे और हम लोग सेलिंग फोर्टी टू थाउजेंड के नीचे कैंडल क्लोजिंग के बाद ही करने वाले थे। अगर आप लोग देखोगे यहाँ पे नो डाउट वॉलेटिलिटी कंटिन्यू थी, लेकिन स्लो एंड स्टडी मार्केट ऊपर जा रहा है और यही साइन होता है मार्केट का ऊपर जाने के लिए, क्योंकि जब मार्केट को नीचे आना होता है it will be very quick, लेकिन मार्केट हायर लेवल पे वेट कर रहा था, लेकिन इंट्राडे में बहुत बड़ा मोमेंटम हम लोग को मिला नहीं। सेकंड हाफ में एक अच्छा मोमेंटम मिला, that to buying के साइड में टू हंड्रेड हम लोग का टारगेट था फाइव हंड्रेड के आसपास, यहाँ पे हम लोग सौ रुपये दे के प्लान किए थे। अभी एक अच्छा ट्रेड में दिख रहा है कि नहीं, हाँ यहाँ से फाइव हंड्रेड पॉसिबल आने के लिए, लेकिन फोर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड एक राउंड लेवल है, तो यहाँ से फिर से एक सेलिंग का प्रेशर आ सकता है। तो हम लोग का प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए? टू थिंग, अगर डायरेक्टली गैप अप खुल जाता है forty two thousand five hundred, five fifty इसी लेवल के आसपास, हम लोग को फिर से एक प्रॉफिट बुकिंग देखने के लिए मिलेगा सौ डेढ़ सौ पॉइंट। उसके बाद फिर एक दो दिन के बाद मोमेंटम करेगा या फिर सेकेंड हाफ में जिस तरीके से मूव कर रहा है उस तरीके से मोमेंटम करेगा। That means हम लोग को अगर गैप अप खुला थोड़ा सा वेट करना है। मार्केट अगर लेट्स इमेजिन फोर्टी टू थाउजेंड two hundred से लेकर थ्री हंड्रेड इस रेंज के अंदर अगर खुला तब ये फिर से एक रेंज बनाएगा। आने वाले टाइम में हम लोग को फिर से ब्रेकआउट का एक सिनेरियो मिल सकता है इस लेवल पे, करंट लेवल पे। That mean forty two thousand two hundred, three hundred थोड़ा सा हम लोग पॉज करेंगे, बाई नहीं करेंगे ना सेल करेंगे, ये लेवल पे वेट करेंगे। कब हम लोग बाई कर सकते हैं, हो सकता है नियर अबाउट वेडनेसडे हो गया या फिर थर्सडे के दिन जब भी ये ब्रेकआउट दे रहा होगा सेकंड हाफ या फिर थर्सडे के दिन एक ब्रेकआउट दे रहा होगा तभी हम लोग बाई कर सकते हैं। फोर्टी टू थाउजेंड फाइव hundred fourth में निकल जाएगा, एक बड़ा मोमेंटम हम लोग को मिल सकता है। लेकिन अगर कल डायरेक्टली फोर्टी टू थाउजेंड five hundred इस लेवल के आसपास कहीं पे खुला तो यहाँ से थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, इट कैन बी शार्प। तो ये पॉइंट ध्यान में रखो। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुला मोर देन हंड्रेड फिफ्टी या फिर टू हंड्रेड के आसपास, तो थोड़ा सा मैं सेलिंग के लिए प्लान करूंगा। एनी फाइव मिनट कैंडल या फिर फाइव पी एम अगर आप लोगों को दिखा तब हम लोग प्लान कर सकते हैं सेल करने के लिए। और एक कंडीशन में सेल कर, सेल कर सकते हैं, ध्यान में रखना हमेशा जब भी मार्केट पॉजिटिव में हो हम लोग को एक प्लान रखना चाहिए बैकअप के अंदर। व्हाट अबाउट अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुल गया, इमेजिन करो फोर्टी टू थाउजेंड वन हंड्रेड इस लेवल के आसपास अगर कुछ खुल गया, अगर इस लेवल पे खुला तो डेफिनेटली यहाँ से शार्प सेलिंग होना बनता है, क्योंकि ये लेवल से बहुत सारे लोग ट्रैप होंगे, इतने लोग बाइंग के लिए रखे होंगे। ये हो सकता है कल ना आए, लेकिन ये पॉइंट हमेशा ध्यान में रखना, जब भी सभी चीज़ें पॉजिटिव दिख रहा हो, ये पूरा पिक्चर परफेक्ट पॉजिटिव क्लोज हुआ है, एक ब्रेकआउट दिया है, बहुत टाइम से बाइंग के लिए चल रहा था, तो बहुत सारे लोग वेट कर रहे होंगे ये ब्रेकआउट देगा तो बहुत बड़ा मोमेंटम हो सकता है। अगर गलती से कुछ न्यूज आता है या फिर कुछ एक्सटर्नल फैक्टर के कारण अगर मार्केट गैप डाउन डायरेक्टली खुलता है, that means almost forty two thousand three 370 के आसपास क्लोज दिया है, लेकिन गैप डाउन खुला 300 पॉइंट 400 पॉइंट इस तरीके का गैप डाउन खुला। It can be a sharp selling scenario तो ये पॉइंट ध्यान में रखना। 42,100 के आसपास या फिर इस लेवल पे अगर खुला तो हम लोग शार्प सेलिंग करेंगे। मिडिल लेवल पे हम लोग को ट्रेड नहीं करना है, going to wait for a day. बहुत बड़ा गैप अप खुला हम लोग सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। फ्लैट खुलने का अगर क्रॉस हो रहा है तो 500 के आसपास टारगेट होना चाहिए। बहुत बड़ा टारगेट मत रखना क्योंकि 500 एक राउंड लेवल है। चलिए अभी हम लोग निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी थोड़ा सा मैंने आपको कल भी मना किया था कि निफ्टी के अंदर हम लोग एग्रेसिव नहीं हो सकते क्योंकि जिस पॉइंट पे ट्रेड कर रहा है यहाँ पे कंफ्यूजन है, इतना बड़ा गैप है और इसके नीचे हम लोग थोड़ा सेलिंग के लिए प्लान जरूर कर सकते हैं, लेकिन बाइंग हम लोग का इमीडिएट हो जाएगा ये स्विंग क्रॉस करते ही साथ। एक अच्छा मोमेंटम सेकेंड हाफ में रहा, लेकिन मोरल लेस अगर आप लोग देखोगे लास्ट वन आवर का अगर कैंडल छोड़ोगे मार्केट सेम रेंज के अंदर ट्रेड किया, एक ब्रेकआउट पे क्लोज जीत दिया है। In the sense that means एक ऊपर हायर लेवल पे ट्रेड कर रहा है। अभी अगर हम लोग करंट लेवल पे देखेंगे 18,400, 350 ये सारे बाइंग जोन बन चुके हैं। हम लोग सेलिंग के लिए तभी प्लान करेंगे 18,300 के नीचे अगर कुछ कैंडल क्लोज देता है या फिर डायरेक्टली गैप डाउन खुल जाता है। अगर इसी लेवल पे डायरेक्टली गैप डाउन खुला हम लोग सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं, या फिर कल अगर इमेजिन करो 18,500 के आसपास डायरेक्टली गैप अप खुलता है, अगर इस लेवल पे भी गैप अप खुला तो डेफिनेटली यहाँ पे कंटिन्यूस मोमेंटम हुआ है, थोड़ा सा पुल बैक मिल सकता है, तो हम लोग टॉप पे सेल कर सकते हैं। बहुत बड़ा गैप अप खुला सेल करना है, बहुत बड़ा गैप डाउन खुला सेल करना है, फ्लैट खुला तो वेट करेंगे 420, 430 ये सारे लेवल अगर क्रॉस कर रहा होगा फिर हम लोग उसको थोड़ा सा 500 तक टारगेट के लिए प्लान कर सकते हैं, क्योंकि हायर साइड में भी एक राउंड लेवल पास में दिख रहा है, 500 के ऊपर ही एक अच्छा मोमेंटम रहेगा, तो थोड़ा सा हम लोग पॉज करके अभी ट्रेड करेंगे। चलिए अभी हम लोग स्टॉक्स देख लेते हैं। पहला स्टॉक है एच डी एफ सी लाइफ। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक रेंज के अंदर ये ट्रेड कर रहा था, हो सकता है दो या तीन बार ये ट्रेड कर चुका है तो एक ब्रेकडाउन भी हो जाए, लेकिन अगर गैप अप खुला तो हम लोग इग्नोर कर देंगे। आपको याद होगा यहाँ पे भी एक गैप अप खुल गया था, हम लोग इसको इग्नोर करेंगे। लेकिन अगर कल गैप डाउन खुलता है या फ्लैट खुलने के बाद नीचे आता है 531 या फिर 530 इस लेवल के आसपास आता है तो यहाँ से एक ब्रेकडाउन भी हो सकता है, क्योंकि एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है तो एक अच्छे लेवल पे हम लोग इसको सेल कर सकते हैं। हम लोग का स्टॉप लॉस दो से तीन रुपये होना चाहिए, वन एस टू हम लोग का मिनिमम टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है भारती एयरटेल, बहुत ही अच्छा स्टॉक है। ये स्टॉक मैंने बहुत पहले से आपको होल्डिंग के लिए रखा था, बोला था बाई करने के लिए। 500 मेरे पास भी ऑलमोस्ट 490 या 500 के आसपास कहीं पे होगा, क्योंकि बहुत अच्छे लेवल पे हम लोग को मिला था, एक ब्रेकआउट था, ऑल टाइम हाई के ऊपर चल रहा है, तो यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम फिर से आ सकता है क्योंकि हाई के आसपास वेट किया, फिर 835 के आसपास एक रेंज है। अगर ये कल ब्रेक करता है 836 हो गया या फिर 837 इस तरीके का लेवल अगर ब्रेक करता है तो यहाँ पे एक मोमेंटम आ सकता है जो इसको 840 के ऊपर लेके जा सकता है, क्योंकि लास्ट टाइम यहाँ से ब्रेकआउट हुआ था, इस लेवल पर अगर पॉज करता है तो एक ब्रेकआउट हो सकता है, एक अच्छे लेवल पर हम लोग इसको बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। और इतने लोग होल्डिंग पे रखे हुए होल्ड करके रखिए, क्योंकि यहाँ पे एक शार्प बाइंग हुआ था, समय अराउंड इस लेवल पे सेलिंग हुआ, फिर इमीडिएटली बाइंग हुआ। 600 700 ये सारे हम लोग का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस होना चाहिए और उसके बाद इसको जाने दीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में अगर राउंड लेवल देखेंगे 1000 के आसपास अगर ये पहुंचता है तो बहुत अच्छा मोमेंटम कर सकता है। ये स्टॉक को हम लोग होल्डिंग में अगर रखें तो इसको होल्ड करके रखिए। कल के लिए 836 के ऊपर हम लोग प्लान कर सकते हैं, तीन से चार रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है एस आपको याद होगा बहुत बड़ा गैप अप खुलने के बाद प्रॉफिट बुकिंग आया, उसके बाद यहाँ पे एग्जैक्टली जहाँ पे गैप क्लोज हुआ उसी लेवल पे आज 600 के ऊपर क्लोज भी दिया है। तो कल एक मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से एक मोमेंटम हो सकता है, पॉसिबल हो 605 या 6010 तक ये इंट्राडे मोमेंटम कर दे। तो उसके लिए हम लोग इसको प्लान करेंगे 601 के ऊपर हम लोग इसको प्लान करेंगे बाई करने के लिए। हम लोग का स्टॉप लॉस हमें अराउंड दो से तीन या चार रुपये का होना चाहिए, one is to two minimum हम लोग का टारगेट होना चाहिए। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोग को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो चलो लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.